आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आपका प्रश्न है, विलयन में विलेय के अणुओं के संयोजन तथा वियोजन से आप क्या समझते हैं? ये अणुसंख्य गुणधर्मों को किस प्रकार प्रभावित करते हैं? तो चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं दोस्तों। तो क्या होता है दोस्तों, विलयन में जो हमारा विलय पदार्थ होते हैं, जैसे कि कोई विलयन हम बना रहे हैं NaCl विलयन, ठीक है? तो NaCl को क्या करेंगे, जो विलायक होगा उसमें जब घोलेंगे तो NaCl चूंकि एक आयनिक यौगिक है तो ये क्या होगा दोस्तों, आयनों में वियोजित हो जाएगा। किस प्रकार वियोजित होगा, Na plus plus Cl minus. तो आप देख रहे हैं NaCl का जो विलयन है इसमें NaCl मिलाते ही ये आयनों में वियोजित हो गया। तो इसे ही कहते हैं दोस्तों कि जो NaCl का एक अणु जो है वो Na plus और Cl minus में वियोजित हो गया। तो इसे क्या कहेंगे दोस्तों, हम विलयन में विलेय अणुओं का वियोजन कहेंगे, ठीक है, विलेय अणुओं का वियोजन। अब दोस्तों संयोजन कैसे देखते हैं, संयोजन, ठीक है, तो यहाँ पे अब हम संयोजन के बारे में समझेंगे। तो क्या होगा दोस्तों, जैसे एक हमारा बेंजोइक अम्ल होता है, ठीक है, बेंजोइक अम्ल को जब हम विलयन बनाने के लिए किसी विलायक में घोलते हैं बेंजोइक अम्ल को, इसके बेंजोइक अम्ल का सूत्र है C six H five C six H five C O O H. तो ये क्या करेगा दोस्तों, ये संयोजित हो जाएगा। और किस प्रकार संयोजित होगा दोस्तों, संयोजित होकर ये द्विलक बनाएगा। इसके दो अणु आपस में संयोजित हो जाएंगे बेंजोइक अम्ल के, और ये द्विलक बनाएंगे। किस प्रकार का द्विलक, C six H five C O O H whole twice, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पे बेंजोइक अम्ल को जब हमने विलयन बनाने के लिए विलायक में घोला तो ये इसके दो, दो अणु आपस में संयोजित होकर के एक अणु बना रहे हैं, और इस प्रकार का जो अणु बन रहा है ये, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, द्विलक कहते हैं। तो इसे ही दोस्तों हम कहते हैं कि विलयन में विलयन में विलय का संयोजन, ठीक है। तो इस घटना को क्या कहते हैं, विलयन में विलयन में विलयन में विलय का संयोजन, विलय का संयोजन कहते हैं, ठीक है, संयोजन। तो क्या हो रहा है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो अणुसंख्य गुणधर्म होते हैं वो किस प्रकार प्रभावित होते हैं संयोजन या वियोजन से। चूंकि अणुसंख्य गुणधर्म किसी भी विलयन के अणुसंख्य गुणधर्म विलयन में जो हमारा विलय पदार्थ है, ठीक है, उसके कणों की संख्या पर निर्भर करता है। अणुसंख्य गुण क्या करते हैं दोस्तों, समानुपाती होते हैं विलयन में विलय के कणों की संख्या पर, विलय के कणों की संख्या कणों की संख्या पर, ठीक है, विलयन में विलय के कणों की संख्या पर निर्भर करते हैं अणुसंख्य गुणधर्म। तो अगर दोस्तों विलयन में विलय के कणों की संख्या अधिक होगी तो अणुसंख्य गुणधर्म का मान अधिक होगा, और अगर दोस्तों विलय के कणों की संख्या घटेगी तो अणुसंख्य गुणधर्म का मान कम हो जाएगा। अब चूंकि वियोजन में आप देख रहे हैं एक अणु जो है NaCl का दो अन्य अणुओं में, दो अन्य कणों में जो कि आयनिक आयन है, ठीक है, दो अन्य कणों में वियोजित हो रहा है एक अणु, तो यानी दो अन्य कणों में दोस्तों वियोजित हो गया, तो इसकी वजह से क्या होगा, विलयन में विलय के कणों की संख्या बढ़ गई, तो यानी अणु संख्या गुणधर्म का मान क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो यही यहाँ पे लिखा है दोस्तों मैंने, वियोजन में अणु संख्या गुणधर्मों का मान अधिक प्राप्त होता है, ठीक है। जबकि संयोजन में आप देखेंगे, संयोजन में, संयोजन में अणुसंख्य गुणधर्मों का मान कम प्राप्त होता है। अणुसंख्य, अणुसंख्य गुणधर्मों का मान, अणुसंख्य गुणधर्म का मान, अणुसंख्य गुणधर्म का मान कम प्राप्त होता है, कम प्राप्त होता है, ठीक है। संयोजन में क्या हो जाएगा दोस्तों, अणुसंख्य गुणधर्मों का मान हमें कम प्राप्त होगा। अब ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक उदाहरण यहाँ पे मैंने दिखाया है संयोजन का, इसमें आप देख सकते हैं C six H five C O H, ये जो बेंजोइक अम्ल है इसके हमने कितने अणु लिए हैं, दो अणु, और ये संयोजित होकर के ए, एक दूसरे से ये संयोजित होकर के क्या कर रहे हैं, एक अणु बना रहे हैं, ठीक है, C six H five C O H का होल ट्वाइस। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं विलयन में अणुओं की संख्या क्या हो रही है, घट रही है। विलयन में अणुओं की संख्या क्या हो गई, घट गई। तो जब अणुओं की संख्या घट गई तो इससे क्या होगा, अणु संख्या गुणधर्म का मान भी घटेगा। तो यही दोस्तों यहाँ पे हमने लिखा है कि संयोजन में क्या होगा, अणु संख्या गुणधर्म का मान हमें कम प्राप्त होगा। यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा दोस्तों। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।